पूरे इंटरनेट पर सिर्फ एक ही चीज़ के लिए बात हो रही है, SEO is dead. क्या SEO dead हो चुका है? क्या हमें ब्लॉग रैंकिंग नहीं मिलेगा? अगर ब्लॉग नहीं मिल रही है रैंकिंग तो क्या क्या हमें फैक्टर्स जो ध्यान देना चाहिए? और एसईओ वास्तव में अगर बंद हो चुका है, एसईओ मर चुका है, तो भाई कैसे हमें रैंकिंग मिलेगा? सर्च इंजन अब कैसे काम करेगा 2024 के अंदर में? पूरे कन्फ्यूजन मैं आपको दूर करने वाला हूँ। उसके बाद मैं आपको ये भी बताऊँगा कि किस तरीके से फ्यूचर में ब्लॉगिंग होने वाला है, जो एआई आने के बाद फ्यूचर में ब्लॉगिंग में क्या क्या होने वाला है और एसईओ के अंदर में 2024 के अंदर में क्या क्या बदलाव किए गए हैं। तो लास्ट में आपको ये बताऊंगा कि गूगल के अंदर में रैंक कैसे करते हैं, 2024 के अंदर में एसईओ में चेंजेस आई है तो कैसे हमें रैंकिंग करना है। तो सबसे पहला मैं पॉइंट बताऊंगा कि why SEO is not dead. अब SEO dead क्यों नहीं होगा वो सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा। पूरे इंटरनेट पर इसी के ऊपर में बात हो रही है। तो सबसे पहला रीजन है कि देखो गूगल की लगातार अपडेट आ रहा है। गूगल बार बार अपना गूगल एल्गोरिथम को चेंज कर रहा है, सर्च इंजन को इंप्रूव करने के लिए, एसईओ को और तगड़ा बनाने के लिए और एसईओ को बेस्ट प्रैक्टिस बनाने के लिए अपना सर्च इंजन को चेंज कर रहा है, सर्च इंजन को अपडेट कर रहा है। इससे एक बढ़िया बेटर रिजल्ट यूजर के सामने मिल सके, इसीलिए गूगल का बार बार कोर अपडेट आ रहा है, बार बार स्पैम अपडेट आ रहा है, ताकि जो जो वेबसाइट स्पैमिंग कर रहे हैं, जो जो साइट का कोई काम नहीं है उसको रिमूव किया जा सके। तो सर्च इंजन को सबसे ज़्यादा बेहतर बनाने के लिए एसईओ को अपडेट किया जा रहा है, ना कि एसईओ को डेड किया जा रहा है। अब उसके बाद देखो गूगल क्या कर रहा है कि गूगल अपने कंटेंट को चेंज करने के लिए generative ai का कॉन्सेप्ट ला रहा है। अब इसमें होगा क्या कि search engine generative AI concept में क्या होगा कि जो भी आप आर्टिकल लिखोगे, जो भी आर्टिकल लिखोगे उस आर्टिकल को कुछ कुछ पॉइंट को उठाकर गूगल अपना सर्च इंजन एआई जनरेटेड में खुद वहां पर क्लियर करेगा और खुद उसको कंसेप्ट को डालेगा। जैसे मैं आपको एक एग्जांपल समझाता हूँ। ए रिपोर्ट रहा, गूगल का ही रिपोर्ट है, तो इसमें साफ लिखा हुआ है, एग्जाम्पल के साथ दिया हुआ है कि what if generative AI in search engine. अब इसमें क्या होती है कि जैसे कोई भी लोग सर्च करते हैं, अब बिंग ब्राउजर है ऑलरेडी लागू कर रखा है, जैसे जिस तरीके से चैट जीपीटी एग्जैक्टली पॉइंट बता देता है, उसी तरीके से ना ये भी एक पॉइंट बताएगा सर्च इंजन के पार्ट में। जैसे यहाँ पर एग्जाम्पल समझाया है कि डज हनी एवर स्पॉइल। अब इसके बारे में ना पूरा पूरे एआई जनरेटेड एक टेक्स्ट मिल जाएगा जो किसी वेबसाइट से रिलेटेड नहीं होगा। जिस वेबसाइट में अच्छा और सुटेबल इन्फॉर्मेशन रहेगा उस वेबसाइट को पिकअप करेगा और ये वेबसाइट में यहाँ पर ऐड करेगा। ये सब काम इसीलिए किया जा रहा है क्योंकि एआई आ चुकी है, तो जनरेटिव कंटेंट भी लाना बहुत ज़्यादा जरूरी है। गूगल को सर्च करने के बावजूद डायरेक्ट आंसर जानना चाहते हैं तो उसके लिए वो वेबसाइट वगैरह पर विजिट करना चाहते हैं। और जिस तरीके से चैट जीपीटी बूम कर रहा है तो एआई जनरेटिव कंटेंट आना काफ़ी ज़्यादा जरूरी था google search इंजन को और ज़्यादा इंप्रूवमेंट करने के लिए। ये सबसे बड़ा चैलेंजिंग चीज़ हम सब ब्लॉगर को भी सफर करना पड़ेगा, क्योंकि एक समय में क्या होता था कि हमें सर्च इंजन में रैंकिंग कराने के लिए नंबर वन या नंबर टू पोजीशन पर करना है, कीवर्ड स्टफिंग कर देते हुए कई लोग फिर यहाँ पर कीवर्ड रिसर्च करके डालते हैं, तो वो अब तक नहीं रहा। अब थोड़ा सा चेंजेज हो चुका है। अब हमें कीवर्ड रिसर्च और कीवर्ड स्टफिंग से काम नहीं चलने वाला है, अब हमें पूरा कंटेंट पर फोकस करने वाला है, क्योंकि गूगल भी सर्च इंजन को इंप्रूव कर रहा है। सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन तो देर नहीं होने वाला है क्योंकि ये अपना अपडेट कर रहा है। अब देखो सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन में ना बहुत ज़्यादा यहाँ पर चीज़ें आ जाती है। पहले तो क्या था यार, कीवर्ड स्टफिंग वगैरह करके रैंकिंग करा सकते हो, लेकिन अब ना बहुत चीज़ें ध्यान देना पड़ेगा।
जैसे आपको सर्च इंजन में रैंकिंग करना है, अगर एसईओ नहीं डेड हुआ है तो सर्च इंजन में अगर रैंकिंग करना है तो वास्तव में आपको टेक्निकल एसईओ पर भी फोकस करना पड़ेगा। टेक्निकल एसईओ को भी फोकस नहीं करके चलोगे तो आपकी सर्च इंजन को रैंकिंग नहीं देगा। तो इसके अंदर में क्या क्या आ जाता है, जैसे वेबसाइट का परफॉर्मेंस हो गया, वेबसाइट का रिस्पॉन्सिवनेस हो गया कि कितना रिस्पॉन्सिव है, कौन से डिवाइस में अगर ओपन कर रहा है तो कितना फास्ट ओपन हो रहा है, टेक्निकल ऑप्टिमाइजेशन हो गया जो बहुत ज़्यादा सर्च इंजन पर इंपैक्ट कर रहा है। तो ये सब ना टेक्निकल ऑप्टिमाइजेशन बहुत ज़्यादा मैटर कर रहा है। अब ये एसईओ का एक पार्ट हो चुका है, तो आप ये सोच रहे हो कि भाई ये सब पर फोकस नहीं करूँगा, भाई आपके लिए SEO dead हो चुका है। लेकिन अगर ये सब चीज़ों पर भी फोकस करना शुरू कर दोगे, जैसे कोर बैटल वेब का जो इशू आती है जो सर्च कंसोल के अंदर में होता है, उसके बाद ब्रोकन लिंक हो जाती है, सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन को क्लीन और स्ट्रक्चर देना है, एक्सएमएल फाइल को अपडेटेड रखना है, उसके बाद एक स्ट्रक्चर और स्कीमा डेटा बनाना है, तो ये सब चीज़ों पर भी फोकस करना शुरू कर दोगे तो आपके लिए SEO dead नहीं हुआ है। इसके अलावा भी बहुत चीज़ें आ जाती है जो मैं आपको डिटेल्स में बता सकता हूँ कि भाई लिंक बिल्डिंग भी एक बहुत ज़्यादा तरीका था जिससे हाई क्वालिटी बैकलिंक मिल जाती थी, तो वो भी एक बहुत ज़्यादा तरीका है जो सर्च इंजन में रैंकिंग करा सकते हैं और वो सब भी आपको करना आज के समय में जरूरी है। फिर लोकल एसईओ भी करना जरूरी है, जो google search इंजन में बिजनेस वगैरह होती है वो भी रैंकिंग करता है, तो वो भी जरूरी है। उसके बाद क्या कर रहा है कि गूगल वॉइस सर्च को काफ़ी ज़्यादा प्रायोरिटाइज दे रहा है, मतलब वॉइस सर्च को काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंस दे रहा है जो हर एक लैंग्वेज में दे रहा है, तो वो भी आपकी कॉन्टेंट उस टाइप से मैचेज होनी चाहिए, यूजर एक्सपीरियंस अच्छा होना चाहिए, एनालिटिक वगैरह तो खुद आप डाल ही सकते हो कि भाई वेबसाइट का परफॉर्मेंस को ट्रैक कर सकते हो, उसके बाद वेबसाइट का एसईओ पर एफर्ट लगा सकते हो। उसके बाद इस टाइप से आपको एक स्ट्रेटजी बिल्डिंग करना है। गूगल का कोई भी अपडेट आए तो गूगल का अपडेट आने के बाद भी आर्टिकल को अफेक्ट नहीं कर पाए, क्योंकि google search इंजन का अपडेट आती है तो काफ़ी वेबसाइट का अपडेटेड यहाँ पर दिक्कत होती है। तो ये सब अगर करके रहते हो तो भाई आपके लिए SEO dead नहीं हुआ है, और ये सब नहीं फोकस करते हो, ये सब चीज़ों को इग्नोर करते हो तो समझ लो भाई आपके लिए SEO dead हो चुका है। क्योंकि समझ लो कि भाई हर एक सर्च इंजन ना एसईओ पर ही टिका हुआ है, चाहे कि रेडिट आ जाए या फिर कोरा आ जाए, कितने भी सर्च इंजन आ जाए, लेकिन एक लोकल बेस्ड एसईओ होती है वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है वेबसाइट को रैंकिंग कराने में। तो एक मैंने पॉइंट कवर कर दिया कि SEO dead नहीं हुआ है। अब मैं बता देता हूँ कि फ्यूचर में ब्लॉगिंग का क्या यहाँ पर होने वाला है इंपैक्ट, क्योंकि एआई आ चुकी है तो हमारी ब्लॉगिंग किस टाइप से journey, is the future of blogging after AI, dead होगा या फिर लाइव होगा 2024 के अंदर में। तो एआई जनरेटेड कंटेंट पर भी फोकस करना है। तो देखो यहाँ पर ना बहुत बड़ी रिपोर्ट है, लेकिन मैं एक चीज में समझाऊं तो एआई के आने के बाद ब्लॉगिंग में बहुत चीजें बदलाव हुई है। जैसे ब्लॉगिंग में जो मैंने अभी आपको दिखाया कि ये जो कंटेंट ला रहा है generative ai कंटेंट, अब ये इसमें क्या होगा कि आपकी ब्लॉगिंग का जितने वेबसाइट रैंकिंग करा लो, लेकिन ये generative ai जो भी आपकी कंटेंट अच्छा रहेगा वो लाइन को पिकअप करके डालेगा। तो समझ लो एक तरफ से गूगल भी एआई सर्च इंजन तरीके से वर्क करेगा, सिर्फ आपका कंटेंट बहुत ज़्यादा मैटर करेगा अगर आपको ब्लॉगिंग में टिके हुए रहना एआई आने के बाद भी। इसी तरीके से सर्च इंजन काफ़ी तरीके से चेंज हो चुका है, सर्च इंजन में काफ़ी नई चीज़ें ऐड हो चुकी है जो मैंने अभी तक डिस्कस किया। सर्च इंजन को काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंस दिया जा रहा है। सर्च इंजन में देखोगे तो काफ़ी कई लोग यहाँ पर कीवर्ड का इंटेंट को नहीं समझ पाते थे कि लोग क्या सर्च कर रहे हैं, जैसे ट्रांजेक्शनल कीवर्ड है, नेविगेशनल कीवर्ड है, कमर्शियल कीवर्ड है, इंफॉर्मेशनल कीवर्ड है। ये जो 2024 का जो अपडेट आई थी, 2024 में अंदर में जो सर्च इंजन अपडेट हुई थी, इस पे मैंने एक पूरा ट्यूटोरियल वीडियो बनाया था कि सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन का नया रिपोर्ट आया है, नया जो जो चेंजेज आई है उसमें क्या क्या बदलाव किया गया है।
अगर ये पूरा वीडियोस देखना चाहते हो, कंप्लीट सीरीज देखना चाहते हो तो ये वाला वीडियो फॉलो कर सकते हो। इसमें मैंने पूरा डिटेल्स में बताया था कि सर्च ऑप्टिमाइजेशन में अब क्या क्या बदलाव हुए हैं, 2024 के अंदर में ब्लॉगिंग क्या क्या करना चाहिए, कैसे करना चाहिए। अगर ये वीडियो आपको पार्ट बाय पार्ट देखना है तो मैंने पार्ट बाय पार्ट भी बताया है, जिसके लिए मेरे प्लेलिस्ट सेक्शन पे चले आना, how to rank in Google search engine में तो कैसे रैंक कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर पूरा प्लेलिस्ट बनाया है, पूरा प्लेलिस्ट आप देखकर समझ सकते हो। आप लोग को भी पता लग जाएगा कि सर्च इंजन में कैसे रैंकिंग होती है, किस टाइप से ब्लॉगिंग के लिए कौन कौन सी Website को जल्दी गूगल रेफर करता है और एआई सर्च इंजन आने के बाद आपको क्या क्या बेनिफिट होने वाला है, क्या क्या डिसएडवांटेज होने वाला है। मैं आपको लास्ट में ये बता देता हूँ कि google search इंजन में रैंकिंग कैसे कर सकते हैं। तो google search इंजन में रैंकिंग करना काफ़ी ज़्यादा ईजी है, लेकिन आपको कॉम्प्लिकेटेड लगेगा जब आप ये सब चीज़ों के बारे में उतना अच्छे नॉलेज नहीं हो पाएगा, उतने अच्छे आपको यहाँ पर इन्फॉर्मेशन, सही इन्फॉर्मेशन नहीं मिल पाएगा। नेटिव कंटेंट का उसके अंदर में ना सर्च क्वालिटी सिस्टम को इंप्रूव कर रहा है। अब उसमें उस Website को रेफर किया जाएगा, उस Website को ज़्यादा प्रायोरिटी दिया जाएगा जिसमें क्वालिटी हाई स्टैंडर्ड हो, रिलायबल हो, हेल्पफुल हो, हाई क्वालिटी इन्फॉर्मेशन हो, इन्फॉर्मेशन को ज़्यादा वैल्यूएबल दिया जाएगा, उस Website को जल्दी प्रायोरिटी दिया जाएगा। क्योंकि गूगल इस तरीके से कस्टमाइज कर रहा है, इंटीग्रेटेड कर रहा है generative ai को, सर्च इंजन को काफ़ी एक रूटेड बना रहा है और सर्च इंजन का क्वालिटी को फोकस कर रहा है। तो ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है कि क्वालिटी पर आपको फोकस करना है। पहले क्या होता था कि सिंपल सा रैंकिंग करना है, गूगल का सिस्टम इस तरीके से डिजाइनेड था कि भाई आपने कुछ भी हार्मफुल एक कीवर्ड वगैरह डाल दिया तो चांस होता था रैंकिंग हो सकता है। लेकिन अब के समय में ये सब चीज़ें कुछ नहीं होने वाला है, काफ़ी सर्च इंजन चेंज हो चुका है। इस पीडीएफ का रिपोर्ट चाहो तो आप खुद से पढ़ सकते हो। पीडीएफ का रिपोर्ट पढ़ने के लिए आपको सिंपल गूगल पर टाइप करना है a new way to search with generative AI and overview of SGE। अब ये ओवरव्यू एक पीडीएफ है, इसको मिल जाएगा गूगल पर, आपको लाइव मिल जाएगा। पीडीएफ सर्च करोगे तो 2024 के अंदर का रिपोर्ट है, बहुत जल्दी गूगल पर इंप्लीमेंट होने वाला है। पूरे आप पॉइंट को भी पढ़ सकते हो, काफ़ी अच्छा अच्छा पॉइंट दिया हुआ है। सर्च इंजन कैसे काम करती है, सर्च इंजन में क्या क्या चेंजेस होने वाला है, एस जी आ रहा है, इसके अंदर में कैसे वर्क करेगा, हमारी Website को कैसे रैंकिंग देगा और हमारी Website का किस क्वालिटी के बेसिस पर वो जज करेगा किस Website को अच्छे से रैंकिंग देना है। तो वो सब चीज़ों को भी रिपोर्ट यहाँ पर पढ़ सकते हो। तो सर्च इंजन काफ़ी चेंज हो चुका है, आपको काम करना पड़ेगा, क्वांटिटी के जगह क्वालिटी पर भी फोकस करना पड़ेगा, जो काफ़ी इंपॉर्टेंट हो चुका है क्योंकि सर्च इंजन बार बार अपडेट हो रही है। आई होप गाइस आप लोग को वीडियो पसंद, वीडियो पसंद वीडियो को लाइक करो, चैनल पर चैनल सब्सक्राइब करो। कोई भी दिक्कत हो, कोई भी डाउट हो, कोई भी कंफ्यूजन हो, आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। आप मेरे से कोई भी Website चेकिंग कराना चाहते हो, मेरे से बात करना चाहते हो तो आप मुझे Instagram पर मैसेज कर सकते हो। Instagram का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।